और बात करते हैं मीटिंग मंथन और मरुधरा की। दरअसल राजस्थान को लेकर Delhi में कांग्रेस की बैठक हुई। राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, केसी वेणुगोपाल इसमें शामिल हुए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी जुड़े। इसके अलावा प्रदेश कांग्रेस प्रभारी रंधावा, पीसीसी चीफ डोटासरा मौजूद रहे। सचिन पायलट, कई मंत्री और कांग्रेस के नेता भी शामिल हुए। कुल मिलाकर 29 नेता शामिल हुए। एआईसीसी दफ्तर में राहुल गांधी ने बैठक के दौरान कहा, एकता से ही चुनाव में जीता जा सकता है और एकता के साथ ही चुनाव में उतरेंगे। उन्होंने नेताओं को कहा कि मेरी निजी राय है कि अपना अपना एजेंडा भूल जाइए। मुझे पक्का यकीन है कि राजस्थान में कांग्रेस राज आएगा। बस हमारे नेता इस बारे में मजबूत होकर आगे बढ़े। कांग्रेस सत्ता और संगठन दोनों मिलकर अच्छा काम कर रहे हैं। कोई बड़ा बदलाव नहीं होने वाला है। जो लॉयल्टी निभाते आ रहे हैं उन्हें हमेशा से रिवॉर्ड मिलता आ रहा है और आगे भी मिलता रहेगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस के पक्ष में माहौल है और इस बार सरकार रिपीट होने का माहौल बन रहा है। महंगाई राहत कैंपों को लेकर लोगों में जबरदस्त उत्साह का भी जिक्र मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किया। उन्होंने वेलफेयर स्कीम के बारे में भी फीडबैक दिया। मुख्यमंत्री गहलोत ने राजस्थान में राहुल गांधी और खड़गे को आमंत्रित किया है। एआईसीसी में हुई बैठक में आलाकमान ने संदेश दिया, जो पार्टी की नीतियों के खिलाफ बयानबाजी करेगा, बयानबाजी करने वाले नेताओं को इस बार बख्शा नहीं जाएगा। कल से घर घर अभियान की शुरुआत करेंगे नेता। हर वर्ग के बीच मंत्री जाएंगे, विधायक जाएंगे, नेता जाएंगे और अगले 90 दिनों में मैनिफेस्टो कमेटी बनकर तैयार हो जाएगी। तो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें जरा देखिए। तस्वीरें उस वक्त की जब बैठक चल रही थी और मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को जोड़ा गया था। आज की बैठक राजस्थान कांग्रेस के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण बैठक, क्योंकि सबसे बड़ा संदेश जो एकजुटता का संदेश देने की कोशिश की गई कम से कम बैठक के जरिए, वो संदेश सामने आया। बैठक के बाद किसी ने बेवजह की बयानबाजी नहीं की। हर किसी ने यही कहा कि कांग्रेस में एकजुटता है और एकजुटता के साथ राजस्थान 2023 के चुनाव को लड़ा भी जाएगा और जीता भी जाएगा। मुख्यमंत्री की योजनाओं, सामाजिक सुरक्षा के दृष्टिकोण से जो अलग अलग स्कीम्स लॉन्च की गई, जिस तरीके से महंगाई राहत कैंप के अंदर 1 करोड़ से ज्यादा रजिस्ट्रेशन हुए, ये दरअसल वो माइलस्टोन है जिसका जिक्र करते हुए राहुल गांधी तक ने यह कह दिया कि राजस्थान की योजनाएं शानदार हैं और बाकी राज्यों में भी इन योजनाओं का व्यापक असर दिखाई दिया और इस लिहाज से राजस्थान में योजनाओं के दम पर चुनाव को लड़ा जाएगा। मुख्यमंत्री का चेहरा कोई नहीं होगा। केंद्रीय नेतृत्व मैनिफेस्टो कमेटी का गठन कर देगा और माना जा रहा है कि सितंबर के अंदर कैंडिडेट्स भी घोषित कर दिए जाएं।
Election preparation के बारे में we have take important decision today. Number one, our ministers, MLAs, leaders, workers plan to take a house to house to campaign for propagating government schemes and achievements to the people of Rajasthan. Party has decided to have a completely positive campaign from tomorrow onwards. Party decided to engage all communities, all social groups, and have interaction with them about the election manifesto and everything in coming 90 days.
आज हमारी मीटिंग कोई तकरीबन 4 घंटे चली और टोटल जो हमारे कांग्रेस प्रेसिडेंट राहुल जी और वेणुगोपाल जी और 29 जो पार्टिसिपेंट्स थे, मिनिस्टर्स एंड अदर लीडर्स, सभी को एक एक को बुलाकर वहाँ उनके विचार लिए गए और सभी ने एक ही बात कही कि हम मिलकर बीजेपी को हराएंगे और कांग्रेस को लेकर आएंगे। और एक उन्होंने कहा कि कांग्रेस का एक फेस होगा और हमारे में कोई डिवीज़न नहीं है, सभी लीडर हम इकट्ठे हैं और किसी की कोई जो भी पीछे वाला है वो पास्ट जो है सब ने ख़त्म कर दिया और आगे फ्यूचर की बात सभी ने की।
जी ने दिया है और पिछले 2 दशक से ज़्यादा मुझे जो जो जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी ने दी है, केंद्र में दी है, राज्य में दी है, विधानसभा हो, लोकसभा हो, केंद्र की सरकार हो, राज्य की सरकार हो, संगठन की जिम्मेदारी दी हो, जो मुझे जिम्मेदारी दी है उसको पूरी निष्ठा से मैंने निभाया है। आने वाले समय में जो भी खड़गे जी, राहुल जी, हमारे एआईसीसी जो निर्णय लेगी, जो रोल मुझे अदा करना होगा, उस पर जो भी हमारी पार्टी निर्देश करेगी उस पर हम काम करेंगे।
प्रताप सिंह बैठक से बाहर आए हैं, वापस लौट रहे हैं। सर, क्या सजेशंस, क्योंकि आप अभी आपने उससे पहले जब बैठक में जाए तब भी आपने कहा था कि ब्लैक पेपर लाएंगे, वो सब था, तो क्या बैठक में रहा?
क्यों नहीं लाएंगे? ब्लैक पेपर तो लाना ही पड़ेगा। भारतीय जनता पार्टी जो पाप कर रही है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के जो इश्यूज हैं उन इश्यूज पर बीजेपी खड़ी नहीं रही। ये बीजेपी के खिलाफ पूरे देश में माहौल है, Rajasthan में भी बीजेपी के खिलाफ माहौल है और बीजेपी को हराना हम सबका मकसद है, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन पूरा सारी कांग्रेस पार्टी एक है और सारी कांग्रेस पार्टी का एक ही मत है कि सब मिलकर बीजेपी को हराना है।
पार्टी में अंदरूनी जो रिश्ते हैं उनको कैसे दुरुस्त करेंगे?
अंदरूनी रिश्ते बहुत अच्छे, सारे एक मंच पर ही तो थे, कोई अलग अलग तोड़ना बैठे थे, सारी पार्टी एक मंच पर थी।
ये बात
आप तो ऐसा सवाल करें जिस सवाल का कोई मतलब ही नहीं रहा।
ये लगातार एक बात आई, क्या पायलट की अगले चुनाव में किस तरह काम में लेंगे पार्टी?
फालतू यही पायलट साहब अठे ये पूछ लो, मन खुद ने भी, खुद को भी पूछ लो, वहीं पर थे अंदर मीटिंग में।
कोई क्या बदलाव चुनाव से पहले को देखने को मिलेगा? एक बात साफ आई कि आपस में कोई बयानबाजी नहीं होगी।
अरे यार बदला आप, अच्छा आप समझदारी के यार कमाल कर रहे हो, कोई बयानबाजी नहीं होता। चुनाव में जा रहे हैं, सबको चुनाव से डर लगता है, सब समझते हैं, कोई आपस में चुनाव के वक्त जो लड़ाइयाँ होती है खत्म हो जाती है। तो आफ्टर ऑल चुनाव में सबको जाना है, हमारा काम अच्छा है, सब चाहते हैं चुनाव जीते, सब उसमें लग गए।
एक राहुल गांधी ने कहा कि राजस्थान में मुख्यमंत्री की जो योजनाएं थी अशोक गहलोत की, वो बाकी राज्यों में हमने उसकी मिसाल दी, तो अब राजस्थान में उनके लिए क्या विशेष होगा, क्योंकि वो तो खुद राजस्थान की भी योजनाएं थी।
देखिए, राजस्थान सरकार की योजनाएं तो बहुत अच्छी है, राहुल गांधी जी का पूरा देश मान रहा है, हमारी योजनाओं में कोई कमी नहीं है। कांग्रेस पार्टी की जितनी भी योजनाएं राजस्थान में है, हम OPS लेकर आए, हमने 100 यूनिट तक बिजली फ्री कर दी, 200 यूनिट तक सारे टैक्स माफ है। आप जानते हैं राजस्थान में रोडवेज की बसों में यूथ जाता है तो उसको फ्री ऑफ कॉस्ट जाता है, तो हमारी योजनाओं में तो कोई कमी नहीं है। ओवरऑल जो योजनाओं के ऊपर तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
प्रताप सिंह कह रहे हैं कि राजस्थान की योजनाओं को लेकर जो तारीफ हुई वो पहले भी तारीफ हुई है, उसका चुनाव में लाभ मिलेगा, लेकिन खास तौर पर वही एक बात कि भाजपा के खिलाफ आंदोलन करेंगे और जैसे भी सरकार राजस्थान में कांग्रेस की इस दिसंबर में चुनाव होगा तो कांग्रेस सरकार रिपीट हो, इसकी तैयारी के लिए बैठक हुई और अब कांग्रेस के सब नेता काम में लगेंगे। कैमरामैन मुकेश के साथ Ashwini Yadav, First India News, Delhi.
भूमिका एक, नेता अनेक। रघु शर्मा जी, आपके लिए जाना जाता है कि जो बात कहनी है ठोक के कहनी है, बेबाक तरीके से कहनी है। आज नेताओं को मौका मिला राहुल जी के सामने एक बार फिर बोलने का, राजस्थान के लिहाज से आपने क्या कुछ कहा?
इस सबने जो अपने दिल में बात थी, कहीं कोई आलोचनात्मक भी होती है तो उसको भी सुना गया, पॉजिटिव बात को भी सुना गया। यही तो आज की मीटिंग नहीं, मैंने तो अंदर मीटिंग में कहा है, मीडिया में तो कहने के लिए मना है, पर मैं ये कह सकता हूँ कि आज की मीटिंग बहुत सकारात्मक मीटिंग थी।
आपने क्या कुछ कहा?
कांग्रेस में एक नई ऊर्जा भरने वाली मीटिंग थी। कांग्रेस की एकजुटता के लिए मील का पत्थर साबित होगी ये मीटिंग। और खड़गे जी और राहुल जी जिस आत्मीयता से उन्होंने कांग्रेस के हर नेता को सुना और उसके बाद खुद क्या सोचते हैं और वो खुद आएंगे, ये तीनों लोग प्रियंका जी, राहुल जी, खड़गे जी, सब कांग्रेस के नेता जो है राजस्थान का दौरा करेंगे आने वाले टाइम में, उसका रोड मैप बन रहा है। और मैं समझता हूं कि हमारा कार्यकर्ता एकजुट होकर मैदान में उतरेगा तो कोई ताकत हमको हराने वाली नहीं है।
सर, बैठक बहुत अच्छी हुई। बैठक के अंत में केसी वेणुगोपाल जी ने कहा कि अनर्गल बयानबाजी मत दो, तो अभी भी आलाकमान परेशान है क्या राजस्थान की बयानबाजी से?
देखिए, बयानबाजी तो पार्टी को नुकसान करती है। कभी भी पार्टी लाइन से हटके अगर आपको कोई ग्रीवेंस है तो आपको कहना चाहिए राइट प्लेटफॉर्म के ऊपर। अगर हर आदमी ऐसे बोलने लग गया तो मैं समझता हूँ फिर पार्टियां नहीं चला करती है। तो ये तो सख्त रहेगी एआईसीसी इसमें, चाहे नेता छोटा हो चाहे बड़ा हो, अगर अनर्गल बयानबाजी हुई तो बख्शा नहीं जाएगा।
सर 6 महीने बचे हैं, अब कैसे बख्शेंगे सर? कोई एक्शन तो लेते ही नहीं है ना सर। मानेसर से अब लेकर अब तक 25 सितंबर तक एक्शन नहीं लिया।
अब तक जो हुआ हो गया।
अब 3 महीने
अब आज साफ कह दिया गया है ये कि अगर पार्टी लाइन से हटके कोई ने पब्लिक प्लेटफॉर्म पे बात की तो उसको बख्शा नहीं जाएगा। एक क्लियर इंस्ट्रक्शन,
चाहे सचिन पायलट हो या अशोक गहलोत।
कोई भी हो, कार्यकर्ता हो, बड़ा नेता हो, अगर कोई कायदा बनता है तो सब पे लागू होता है। आप ये कहें कि एक आदमी तो बोलेगा और नीचे वाले लोग कायदे को मानेंगे तो भी पार्टियां नहीं चलती।
तो आखिरी सवाल यह है कि एक मंच पे दिखेंगे सचिन जी और गहलोत जी, हाथ से हाथ लेकर चुनाव प्रचार करेंगे?
कांग्रेस को जिताने का एजेंडा है सचिन जी का भी, गहलोत साहब का भी और तमाम नेता जो आज मीटिंग में थे उनका भी।
ठीक है, बाकी कुर्सी की लड़ाई अगली बार फिर चलती रहेगी, वो देखते जाएंगे। लेकिन रघु शर्मा जी ने कहा कि आज से एकजुटता तय हो चुकी है। देखते हैं आगे आने वाले वक्त क्या कुछ बताता है। वैसे तो सभी को पार्टी लाइन पे रहने को कहा है एक बार फिर, इसलिए सभी एक ही लाइन पकड़कर बात कर रहे हैं। लेकिन हमारे साथ प्रमोद जैन भाया जी मौजूद हैं। प्रमोद जैन भाया जी, क्या कुछ आज बैठक में रहा?
आज हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी सम्माननीय खड़गे साहब ने, राहुल गांधी जी प्रभारी, हमारे संगठन महासचिव वेणुगोपाल जी प्रभारी महासचिव, सबने बैठक ली थी। और मुख्य जो एजेंडा है, जो आने वाले विधानसभा चुनाव है उसको जीतना है और उसके जीतने के लिए सभी अलग अलग हमारे जिम्मेदार साथियों को बुलाया गया था, सबसे फीडबैक लिया गया, सबने अपनी अपनी राय दी है। और निश्चित रूप से जो राहुल गांधी जी का जो विजन है और उन्होंने जो एक बहुत ही देश को एक रूपता देने के लिए जो ऐतिहासिक जो पदयात्रा की कन्याकुमारी से कश्मीर तक, उसका असर कर्नाटक में भी देखने को मिला। और निश्चित रूप से राजस्थान, मध्य प्रदेश जो भी अब चुनाव आने वाले हैं, कांग्रेस की झंडा ऊंचा रहेगा, कांग्रेस की सरकार बनेगी।
सर, कुछ कड़वी बातें भी हुई और सबने मिलकर ये माना कि अगर हम भी चुनाव हार रहे हैं तो हमारी टिकट कटनी चाहिए, ऐसा कुछ रहा?
ऐसा कोई व्यक्तिगत किसी का कोई वो नहीं है। ये था कि भाई पार्टी का जो आदेश है सब कुछ हमारे लिए मान्य है। आज जो कुछ, आज मैं भी जो कुछ हूँ पार्टी की वजह से हूँ और पार्टी का आदेश मेरे लिए भी सिरदारी है। तो ये बात सबने कही है कि भाई जो पार्टी का आदेश हम सबके लिए मान्य है।
किसके चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा सर?
हमारा तो कांग्रेस में जो चेहरा रहता है, कांग्रेस का झंडा हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी हमारे नेता हैं, उन्हीं के नेतृत्व में सबको चुनाव लड़ना है।
तो बीजेपी के तर्ज पे जैसे नरेंद्र मोदी का चेहरा है तो यहाँ राहुल गांधी का चेहरा है। अब प्रदेश के चेहरे पीछे जाएंगे और एआईसीसी चुनाव लीड करेगा। हमारे साथ अशोक चांदना मौजूद हैं, बैठक से बाहर निकले हैं। चांदना साहब, आपने भी, आप बेबाकी से सारी बात करते हैं, इस बैठक में राहुल गांधी के सामने क्या कुछ आपने वो बात कही जो आप आलाकमान तक पहुंचाना चाहते थे?
देखिए, सभी 28 जने जो राजस्थान से हैं, सबको पूरा मौका दिया और जिसके दिल में जो जो बात थी, जो पॉइंट्स थे, उसके ऊपर सबने अपनी बात कही। राजस्थान में सरकार रिपीट हो और उसके लिए संगठन के पदाधिकारियों को, नेताओं को क्या क्या करना चाहिए। ऑफ the agenda एक भी बात नहीं हुई, इस एजेंडे के ऊपर सारी बात हुई।
चांदना साहब, संगठन की नियुक्ति नहीं हुई, जिलाध्यक्ष नहीं हुए, पीसीसी का गठन होना देरी हो रही है और एकजुटता की तस्वीर आ तो बहुत बार गई है, साफ नहीं दिखती। इन सब पे कोई बात हुई?
एक अच्छी प्रेजेंटेशन पार्टी के लिए करी, जो सब लोगों ने खुल के अपने विचार रखे, उससे मुझे कहीं भी विवाद नज़र नहीं आता है। मुझे लगता है कि हर व्यक्ति कमर कस चुका है कि कैसे कांग्रेस को रिपीट कराना है, क्योंकि देश के अंदर कांग्रेस का आना बहुत ज़रूरी है। देश पिछड़ रहा है, देश की इकोनॉमी पिछड़ रही है, देश के संसाधन चंद लोगों के हाथ में जा रहे हैं और आने वाले इसकी जो भविष्य की भयावह तस्वीर है वो और कोई नहीं तो ये नेता तो देखते ही हैं। तो कहीं ना कहीं बाहर कोई कुछ भी कहे, अंदर सबका डिसिप्लिन के अंदर, और ये तो क्लियर कर दिया एआईसीसी ने, आदरणीय खड़गे साहब ने, आदरणीय राहुल जी ने, कि सब काम करेंगे हम एक टीम बनकर, एक स्ट्रेटजी के तहत करेंगे। इनडिसिप्लिन किसी का भी टॉलरेट नहीं होगा।
ये अच्छी बात है कि भले ही 4.5 साल बाद, पर एक बार फिर इसे क्लियर कर दिया और अनशन के उसमें कोई जवाबी कार्रवाई नहीं होगी, यानी कि अगर अशोक गहलोत या सचिन पायलट भी इनडिसिप्लिन करते हैं तो उन पर कार्रवाई होगी।
क्लियर एंड कट। जो बात हुई मैंने आपको वर्ड टू वर्ड बता दी, अब उसका इंटरप्रिटेशन आप कैसे करते हैं, आप उसके लिए स्वतंत्र हैं। तो मुझे लगता है कि आप अपने हिसाब से इंटरप्रेट करें और हम, क्योंकि हमको 23 का चुनाव जीतना है, उसको हमको अपने हिसाब से इंटरप्रेट करना है।
गुर्जर नेता अशोक चांदना जो बैठक से बाहर निकले, उन्होंने साफ साफ ये बात बताई, लेकिन बातों के बीच से यही समझ आया कि एआईसीसी इस चुनाव को लीड करेगा और एक बार फिर ये कहा गया कि इनडिसिप्लिन बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
राजस्थान के दिग्गज नेता एआईसीसी मुख्यालय पहुंच चुके हैं और राजस्थान में कांग्रेस को कैसे रिपीट किया जाए, सरकार को कैसे रिपीट किया जाए, इस पर चर्चा आलाकमान के सामने होनी है। मेरे साथ विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा हैं जो दिल्ली में हैं। सर, किस तरह आप कुछ लोगों को बुलाया गया है जो बोर्ड के मेंबर्स, जैसे रफ़ीक खान हैं, अल्पसंख्यक वर्ग के नाते उनको बुलाया गया, अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं, इस हिसाब से उन्हें बुलाया गया कि फीडबैक लिया जाए। आप दिल्ली में हैं, क्या आपसे कोई फीडबैक लिया जा रहा है, क्या है पूरा?
नहीं, हमसे कोई फीडबैक नहीं लिया। हम तो व्यक्तिगत काम से आए, मीटिंग की वजह से नहीं आए थे, उसकी वजह से बुलाया था। जिनको मीटिंग की वजह से बुलाया है वो लोग आए, हम कोई मीटिंग की वजह से नहीं आए, व्यक्तिगत काम से आए थे। और मीटिंग चलेगी, अच्छा रिजल्ट निकल के आएगा।
कि यही उद्देश्य है कि सरकार कांग्रेस की राजस्थान में 2023 दिसंबर में दोबारा बन जाए,
नहीं, सरकार तो बनेगी, सरकार क्यों नहीं बनेगी। बीजेपी ने क्या काम किए, ना तो कोई केंद्र में काम किया उनके, ना पहले राज्य में सरकार थी, ना जब भी काम किए, तो सरकार तो रिपीट होनी है, ये तो तय। वो तो सिर्फ केंद्र की सरकार तो एक ही काम कर रही है कि एमएलए कैसे हम खरीदें, कैसे हम सरकार पट गए, कहाँ पर हमें सरकार बनानी है, और आरोप लगाते औरों के ऊपर भ्रष्टाचार का। 3 <clears throat> दिन पहले आरोप लगाते हैं और एनसीपी टोल ली, अब वो दूध के धुले हो गए, कौन सी हो गई। तो उनका सिर्फ एक ही एजेंडा कि हम पैसे की दम पर राजनीति करेंगे, पैसे से सरकार गिराएंगे। वो ये बता दें मोदी जी और अमित शाह जी कि ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं विधायकों के 100-100 करोड़ 50-50 करोड़ रुपए की जो आप ऑफर देते हैं, सरकारों को पटकते हैं, तो आपकी कौन सी ऐसी जादूगरी से आप सरकार पटक देते हैं? सिर्फ पैसे की एक जादूगरी है। सेंटर उनके हाथ में पैसा उन पर है, कुछ सीबीआई, कुछ इनकम टैक्स, कुछ ईडी, कुछ दबाए के, कुछ धमका के, कुछ पैसे दे के ना, इसकी बदौलत वो राजनीति करना चाहते हैं, वो एक उनका उद्देश्य।
पर राजस्थान में ऐसा नहीं है।
नहीं, राजस्थान में भी नहीं, काफ़ी स्टेटों में ऐसा नहीं है। कुछ लोग हैं वो लालच में आ जाते हैं, वो गलत पैसा उठाते हैं, बाद में वो भी लोग धोखा उठाते हैं। ये गलत परंपरा डाल रहे हैं, पैसे की दम पर सरकार छिनी हुई पटक रहे हैं, तो ये तो गलत ही है, ये कोई अच्छी बात नहीं है। और जो पैसे ले रहे हैं मेरी समझ में तो उनके वो भी अपने खानदान पर पूरे पर दाग लगा रहे हैं।
अच्छा, राजस्थान में कोई बदलाव की गुंजाइश इस बैठक से आप क्या उम्मीद है?
देखिए, अब ये तो बड़े लेवल की बात है, बड़े लोग करेंगे, क्या फैसला करेंगे, मेरे लेवल की बात नहीं है।
आपको खुद को क्या उम्मीद है? आपको लगता है कि इससे ये फायदा मिलना चाहिए राजस्थान में?
नहीं, फायदा तो राजस्थान में ये कि सभी एकजुट होकर ना चुनाव लड़े, हमारी तो एक ही इच्छा है, तो उससे सरकार रिपीट होगी।
मलिंगा कह रहे हैं कि राजस्थान में सब एकजुट होकर अगर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी तो सरकार रिपीट होगी। साथ ही सवाल भी पूछ रहे हैं कि केंद्र सरकार या भाजपा कई स्टेट्स में जहां सरकार गिरा देती है वहां विधायकों दूसरे लोगों को खरीदने के लिए पैसा कहां से लाती है।